हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए मोहित पुनेठा आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल TaxGupshup में। जो हमने थ्री बी लास्ट मंथ की फाइल करी GSTR-3B December मंथ की, दिसंबर 2020 की, वो बाकी मंथ्स के कंपैरिजन में डिफरेंट रही। डिफरेंट रहने की वजह से काफी सारे रीजंस हैं क्यों डिफरेंट रही, और उसके आने वाले जो नए-नए इम्पैक्ट हैं उसको, उस पे उसका क्या रोल है इस थ्री बी का, इस थ्री बी दो, जो है दिसंबर 2020 का आने वाले जो है नेक्स्ट मंथ्स की जो हमारी फाइलिंग रहेगी उस पे क्या इम्पैक्ट रहेगा, और हमने जो फाइलिंग करी है थ्री बी दिसंबर मंथ की उसमें हमने किन किन बातों का जो है मेजरली जो है टेक केयर किया, और अगर स्किप हो गया तो हमें क्या क्या चीजें देखनी बहुत जरूरी थी। तो इसके बारे में ओवरव्यू करना बहुत जरूरी है कि इतना मेजर रोल क्यों प्ले हुआ इस वाली थ्री बी का as compare to previous three Bs. तो सबसे पहले अगर हम पॉइंट की बात करें तो पॉइंट नंबर वन कि अगर हमने दिसंबर मंथ की थ्री बी में जो कैश के थ्रू, ई कैश लेजर के थ्रू हमारी जो पेमेंट्स हुई हैं उसका बहुत ही मेजर इंपैक्ट होगा आने वाली नेक्स्ट मंथ की, नेक्स्ट या फिर हम कह सकते हैं नेक्स्ट क्वार्टर की जो हम थ्री बी फाइल करेंगे। उसमें चाहे हम क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट करेंगे, क्यूआरएमपी स्कीम में अगर हमने फिक्स सम मेथड ऑप्ट किया तो उसकी जो लाइबिलिटी बनेगी वो डिपेंड करे, करेगी हमारी इस थ्री बी पे। इस थ्री बी पे मतलब दिसंबर ट्वेंटी की जो हमने थ्री बी फाइल करी है उस पे हमने ई कैश लेजर से कितनी पेमेंट करी है उस पे हमारी आने वाली अगले तीन महीने की लाइबिलिटी या हम कह सकते हैं मेजरली आने वाले दो महीने की लाइबिलिटी डिपेंड करेगी अगर हमने फिक्स सम मेथड ऑप्ट किया है क्यूआरएमपी स्कीम का। क्योंकि हमने अगर सपोज दिसंबर ट्वेंटी में जो है पेमेंट करी दस हजार रुपए की ई कैश लेजर से, तो आने वाले जनवरी 2021 और फरवरी 2021 में जो हमारी लाइबिलिटी बनेगी पैंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट, वो, वो जो है इस दस हजार का पैंतीस परसेंट हमें पैंतीस सौ रुपए जो है जनवरी 2021 की लाइबिलिटी जमा करानी पड़ेगी और सेम पैंतीस परसेंट हमें फरवरी 2021 की लाइबिलिटी जमा करानी पड़ेगी। चाहे हमारी उस मंथ में लाइबिलिटी क्या बन रही है, हो सकता है ज्यादा या हो सकता है कम, लेकिन अगर हमने फिक्स सम मेथड ऑप्ट किया है क्यूआरएमपी स्कीम का तो वो उसकी लाइबिलिटी का जो बेस हो जाएगा वो दिसंबर 2020 की जो है थ्री बी बन जाएगी। इसलिए एक सबसे पहला पॉइंट जो हमारा इंपॉर्टेंट शो करता है, इंपॉर्टेंस बढ़ाता है दिसंबर मंथ की GSTR-3B की।
एक इंपॉर्टेंट मैसेज आपको मैं बीच में दे देता हूँ कि हमें जो हमारी लास्ट डेट है ऑप्ट ऑप्ट स्कीम करने की, नॉर्मल स्कीम या क्यूआरएमपी स्कीम, वो 31 जनवरी 2021 तक की जो है हमारे पास टाइम है। तो हमें ऑप्ट करना है कि हमें नॉर्मल स्कीम में कंटिन्यू करना है या फिर हमें क्यूआरएमपी स्कीम में जाना है। तो उसकी डेट जो है 31 जनवरी 2021 तक है, उसको हमें जो है ऑप्ट करना है वे। वो किस तरीके से ऑप्ट करना है उसके लिए हम ऑलरेडी पहले वीडियो डाल चुके हैं। अगर आपको वे आउट नहीं पता कि किस तरीके से हमें क्यूआरएमपी स्कीम को ऑप्ट करना है तो आप जो है चैनल पे प्रीवियस वीडियोस रेफर कर सकते हैं। अब हम दोबारा आते हैं उसी चर्चा पे जो हम डिस्कशन कर रहे थे कि GSTR-3B December मंथ की इतनी इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्यों रही। अब दूसरे पॉइंट अगर हम बात करें तो रूल 21A जो कि सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन की बात करता है और जो कि एप्लीकेबल हो गया है 22 दिसंबर 2020 से ही, वो बहुत ही मेजर रोल प्ले कर रहा है अब कि अगर हमने 3B और 1 में हमारा जो वेरिएशन रहेगा, अगर हमने अपनी 3B में जो है कम टैक्स पे किया और हमारी GSTR-1 में जो लाइबिलिटी है वो ज्यादा आ रही है, तो without, without giving opportunity being, opportunity of being heard वो हमारी रजिस्ट्रेशन को सस्पेंड कर सकता है। इतनी पावर दे, दे दी गई है। ये बहुत ही हार्श प्रोविजन है, हार्श रूल डाला गया है जो कि, अ, काफी गलत है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसके अदर फैक्टर्स भी हो सकते हैं कि जहां पे एक जेन्युइन एसएससी जो है जेन्युइन केस में अपने 3B पे कम लायबिलिटी पे कर रहा है। हो सकता है उसने प्रीवियसली ज्यादा पे कर दी हो, अब वो कम पे कर रहा है, जेन्युइन रीजन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, उसकी सेल्स रिटर्न हो, बहुत सारे रीजन, अ, इसमें आ सकते हैं। तो यहाँ पे बिना अपॉर्चुनिटी दिए सीधा सस्पेंड कर देना बहुत ही गलत स्टेप है गवर्नमेंट का, क्योंकि कहीं ना कहीं सस्पेंड करना, उसके बाद उससे जो बिजनेस हैम्पर होगा वो भी ऐसी सिचुएशंस में उस, उसका बिजनेस हैम्पर होगा, वो हो, उसका जो है, अ, वो अपनी सप्लाईज नहीं दे पाएगा और वो टैक्स इनवॉइस इशू नहीं कर पाएगा, उसका ई वे बिल स्टॉप हो सकता है। तो बहुत सारे consequences जो है उसको फेस आउट करने पड़ सकते हैं अपने सस्पेंशन पीरियड में, तो उसका बिजनेस हैम्पर हो सकता है। और जहां पे वो जेन्युइन हो और उसका बिल्कुल बड़ी मुश्किल से आज की डेट में जो है बिजनेस सर्वाइव कर रहे हैं, ऐसे में ये सारी प्रॉब्लम्स इस तरीके के रूल लाना जो कि गलत है। तो इसके रिगार्डिंग आगे क्या होता है वो टाइम टू टाइम हमारे पास इंफॉर्मेशन आती रहेगी, हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अभी हम दोबारा उसी चर्चा पे आते हैं कि हमारी 3B December मंथ की इंपॉर्टेंट क्यों है। पहला, पहला पॉइंट हमने देखा कि cash payment e cash ledger से जो हम पेमेंट करेंगे दिसंबर 2020 की 3B पे, उसी पे आने, उसी के हिसाब से जो है हमारी अगले दो महीने की लाइबिलिटी डिसाइड होएगी अगर हम क्यूआरएमपी स्कीम में फिक्सम मेथड ऑप्ट करते हैं।
दूसरा जो है रूल 21 ए का आ जाना, जो कि सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन, जो कि मैंने हम, हमने बताया कि 22 दिसंबर 2020 से इफेक्ट में आ चुका है। इस तरीके के जो प्रोविजन है कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन के रूल्स आना और सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन के बहुत हार्श हैं, इसके अगेंस्ट जो है कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट को दोबारा सोचना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि टू बी, जैसे कि होता क्या था पहले टू ए आया तो काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहा कि टू ए के किस तरीके से क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, क्या किस तरीके से रोल प्ले करता है। रूल थर्टी सिक्स फोर आया, उसका जो है उसकी रिस्ट्रिक्शन ट्वेंटी परसेंट से टेन परसेंट पे रिड्यूस हो गई, फिर अब वो फाइव पे चेंज हो जाएगी। तो इस तरीके से ये चेंजेस आना अब टू बी तो काफ़ी ज़्यादा कई बार कंफ्यूजिंग क्रिएट होता है, लेकिन कहीं ना कहीं इसकी बैक साइड में जाएं तो ये कहीं ना कहीं हमारी हेल्प भी बहुत करता है। हमें टू ए टू बी को जानना, इससे हमें इंफॉर्मेशन मिलती है कि हमें कौन-कौन से आईटीसी मिल रहे हैं, किस तरीके से मिल रहे हैं। ये हमारे को टू बी जो है बेसिकली बहुत ज़्यादा हेल्प करता है रूल थर्टी सिक्स फोर का कंप्लायंस करने के लिए। इसमें क्योंकि टाइम फ्रेम डाल दिया गया है। पहले क्या होता था जो है रो आपने देखा कि रूल जो है GSTR-3B को तो सीरियसली लेते थे, लेकिन GSTR-1 को इतना सीरियसली नहीं लिया जाता था, because of आप Late fees कह सकते हैं या फिर जो है उसको इतना सीरियसली नहीं होता था, उसको लोग डेफर कर देते थे, बाद में इकट्ठे फाइल हो रहा, बहुत सारे प्रॉब्लम्स होती थी। लेकिन आने वाले टाइम में जो उनसे अब चेंजेस हो रहे हैं उससे इम्पैक्ट जो आएगा उसमें आने वाले टाइम में GSTR-1 जो है ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी as compare to GSTR-3B, क्योंकि एक तो टाइम फ्रेम बांध दिया कि अगर आपने 11 तारीख या 13 तारीख मिस करी तो सामने वाले को सीधा क्रेडिट मिलेगा अगले महीने, सीधा उसका एक महीना जो है उसको अपना आईटीसी पे करना पड़ जाएगा आपके टाइम फ्रेम पे फाइल ना करने की वजह से। आपने 11 तारीख या फिर क्वार्टरली 13 तारीख में फाइल नहीं करी तो वहां पे उसको सीधा जो है एक महीने बाद। तो ये जो सारी चीजें हैं इसमें काफी ज्यादा प्रोफेशनल्स को भी इसके रिगार्डिंग दिसंबर मंथ में जो है समझाना पड़ा, अपने टैक्स पेयर्स को, अपने क्लाइंट्स को समझाना पड़ा कि जो फॉर्मेट है अब उस तरीके का नहीं रहा है, डे टू डे चेंज हो रहा है। हमने भी अपने क्लाइंट्स को जो है सबको अवेयर किया कि प्रॉपरली अब हमें सिस्टम जो है मॉडिफाई हो चुका है, उसके अकॉर्डिंगली हमें जो है चेंज करना पड़ेगा, अदरवाइज कहीं ना कहीं इसके जो consequences हैं हम देख ही रहे हैं, हम डिस्कस कर ही रहे हैं। ये सो ये सारे consequences कभी भी एकदम से जो है आ सकते हैं। सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन, आप रीजन देखिए कि थ्री बी वन के डिफरेंसेस की वजह से सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन कितना बड़ा जो है एक हार्श जो है हमें फे, फेस आउट करना पड़ सकता है due to just three B और वन के डिफरेंस की वजह से, और हो सकता है वो डिफ, जो डिफरेंस है वो बिल्कुल सही हो। इसके लिए क्या करना है, बेसिकली हमें हर महीने जो है अपनी समरी फॉर्म हमारे पास जो है बिल्कुल रेडी होनी चाहिए कि जो हमारी कैलकुलेशन है वो पूरी प्रॉपरली डॉक्यूमेंटेड होनी चाहिए और प्रॉपरली बनी हुई होनी चाहिए कि किस तरीके से हमने अगर कोई एडजस्टमेंट करी है तो उसका बेस क्या है, कहाँ पे एडजस्टमेंट करी है, वो सारी जो है हमारी जो है डॉक्यूमेंटेड होना बहुत जरूरी है। अदरवाइज क्या होता है, उस महीने में तो वो चीज याद है, लेकिन आने वाले टाइम में धीरे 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 ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है किसी के लिए भी कि सारी चीजें जो है याद रखना किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं है। ये एक ह्यूमन मेंटालिटी है कि हर इंसान जो है धीरे धीरे भूलता है। इवन जो है खुद टैक्स पेयर को भी याद नहीं रहेगा कुछ महीनों बाद कि जो है उस मंथ में ये जो है ये सेल इनवॉइस था या उसकी ये वो ये रह गया था या परचेज इनवॉइस था, कुछ भी केस हो सकता है। तो जो है ये सारी चीजें डॉक्यूमेंटेशन होना बहुत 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 जरूरी है, क्योंकि अब वो सिस्टम नहीं रहा कि हम आ, जो है इकट्ठे उसको एडजस्ट कर रहे हैं, ये सारी चीजें प्रैक्टिकली पॉसिबल अब नहीं है। तो हमें इसको बहुत ही ध्यान रखना है, क्योंकि जो हमने अभी बात करी कैंसिलेशन उसके सस्पेंशन की, R E G thirty one जो है काफी केसेस में इवन आ भी चुका है। R E G thirty one suspension of registration के केसेस में, जहां पे वो without even opportunity of being heard, बिना रीजन बिना चांस दिए सीधा सस्पेंशन कर दिया। उसके बाद क्या होगा, वो डिपार्टमेंट जाएगा, अपने आप को जेन्युइनली प्रूफ करेगा, फिर जाके उसका एक्टिवेट होगी रजिस्ट्रेशन, फिर जाके वो अपनी सप्लाईज कंटिन्यू कर पाएगा। कितनी कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो गई जस्ट एक मिसमैच की वजह से। तो हमें हर महीने जो है इवेल्युएशन अब प्रॉपर करना होगा, प्रॉपर नहीं हुआ तो बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो यही सारे बेसिस हैं थ्री बी के। और एक लास्ट पॉइंट और मैं ऐड करना चाहता हूँ थ्री बी December मंथ की थ्री बी के रिगार्डिंग में ही है वो भी, कि जो हमारी थ्री बी है अप्रैल से लेकर नवंबर तक अगर हमारी कोई भी कोई भी जो है थ्री बी में हमें एडजस्टमेंट्स करनी है तो हमें दिसंबर में करना बहुत ही बेनिफिशियल है। आने वाले टाइम में क्या होगा, अगले महीने से अगर हम Q R M P scheme opt कर रहे हैं तो हमारी थ्री बी जाएगी 20 अप्रैल, 22 अप्रैल या फिर 24 अप्रैल को। हमारी थ्री बी जो है उन केसेस में क्या होगा, वन और थ्री बी हम क्वार्टरली भेजेंगे, तो उस केस में क्या होगा, सारी की सारी एडजस्टमेंट जो है वो हमारी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में आ जाएंगी।
ध्यान से समझने वाली चीज है कि अगर हमने दिसंबर 20 में जो है अपनी अप्रैल से नवंबर तक की एडजस्टमेंट नहीं करी और हमारी दिसंबर 20 की जो है विदाउट एडजस्टमेंट चले गई और फाइनेंशियल ईयर 2021, तो हम जो है जनवरी फरवरी मार्च की जब रिटर्न फाइल करेंगे अगली थ्री बी जो है, जो कि फॉल करेगी फाइनेंशियल ईयर 21-22 में, वो फिर नेक्स्ट ईयर में आएगी, तो हमारे को वहाँ पे एनुअल रिटर्न में भी प्रॉब्लम आ सकती है। जब फाइनेंशियल ईयर ही चेंज हो गया तो एनुअल रिटर्न में भी वहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है कि आपने जो थ्री बी के में क्रेडिट लिया है वो फिर पिछले साल का है या फिर वो कम लिया है, जो भी केस है, केस टू केस वेरी करेगा। बेटर है कि फाइनेंस उसी फाइनेंशियल ईयर के सारे क्रेडिट्स, सारी लाइबिलिटी उसी फाइनेंशियल ईयर में क्लोज हो, उसका जो है इम्पैक्ट हमें नेक्स्ट ईयर में ना ही आए तो बेटर है। प्रॉपरली एनुअल रिटर्न बनेगी, सारी चीजें प्रॉपरली होंगी, रिकंसिलेशन बहुत इजीली हो जाएगी। तो यही सारी वजह है जहाँ पे हमारे लिए दिसंबर मंथ की जो थ्री बी थी वो बहुत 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 इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही थी। तो हम एक बार रिवाइज करते हैं कि आज की डिस्कशन में हमने क्या-क्या पॉइंट्स जो है डिस्कस करे हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आने वाले टाइम में जो है प्रोसीजर चेंज हो रहा है। आपको पता है जनवरी 21 से Notification 81 से 88 तक जो है वो सारी इम्पैक्ट में आ जाएँगी। तो हमें जो है एक बार सारे पॉइंट रिकॉल करते हैं। सबसे पहले हमने बात करी थी कि कैश पेमेंट के बारे में, कि दिसंबर मंथ की जो कैश पेमेंट होगी उस पर डिपेंड करेगी जनवरी और फरवरी की लाइबिलिटी, अगर हम क्यूआरएमपी में जो है फिक्स सम मेथड ऑप्ट करते हैं। सेकंड हमने एक पॉइंट ये आ, आ, जो है डिस्कस किया था कि ऑप्ट स्कीम जो है हमें नॉर्मल और क्यूआरएमपी की जो ऑप्ट करनी है वो उसकी लास्ट डेट जो है thirty first Jan two thousand twenty one है। तो अगर किसी की रह गई है तो प्लीज उसको जो है प्रॉपरली ऑप्ट कर लें। फिर हमने rule 31 A suspension of cancellation की बात करी थी, जहाँ पे हमने जो थ्री बी और वन के डेविएशन होने की रीजन से भी without giving opportunity of being heard जो है सस्पेंड हो सकती है हमारी रजिस्ट्रेशन। इसलिए हमें जो है दिसंबर की टू जो है थ्री बी भी बहुत ध्यान से भरनी है। उसके बाद हमने टू बी के ऊपर भी चर्चा करी थी कि टू बी जो है एक जस्ट इंफॉर्मेटिव चीज है जो कि एक टाइम फ्रेम बाँध देती है ताकि हमें हेल्प हो जाए रूल 36(4 का कंप्लायंस करने की। उसके बाद हमने बात करी कि हमें जो अप्रैल से लेकर नवंबर तक की एडजस्टमेंट्स हैं वो हमें दिसंबर 20 की थ्री बी में ले लें तो ज्यादा बेटर है। अदरवाइज अगर हम क्वार्टरली मोड ऑप्ट करेंगे आगे तो हमारी जो है क्यूआरएमपी स्कीम के तहत जो हमारे उसकी जो Due date फॉल करेगी वो अप्रैल मंथ में फॉल करेगी GSTR-3B की 20, 22 या फिर 24। तो हमारा नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में हमारा उसका इंपैक्ट चला जाएगा। तो हमारे हमारे लिए बेटर है कि हम इसी फाइनेंशियल ईयर में जो भी एडजस्टमेंट हमने अप्रैल से लेकर नवंबर तक करनी है वो सारी हम इसी फाइनेंशियल ईयर में ही कर लें, ताकि हमारा जो है कंप्लीट सारी चीजें जो इसी फाइनेंशियल ईयर में आ जाएं और एनुअल रिटर्न भी प्रॉपरली हो जाए, रिकंसिलेशन भी प्रॉपरली हो जाए। तो ये सारी हमने डिस्कशन करी दिसंबर मंथ की थ्री बी के रिगार्डिंग उसकी क्या इंपॉर्टेंस थी। अगर आपने अपनी थ्री बी फाइल कर ली है तो ये सारे पॉइंट्स जो है एक बार रिकॉल जरूर कर लीजिएगा। अगर इसमें से कुछ, कुछ चीजें मिस आउट हो गई हैं तो उसका इम्पैक्ट किस तरीके से आगे लेना है इसका जरूर ध्यान रखिए। और आपको इस, इस डिस्कशन में आप आपका क्या व्यू है आप जरूर कमेंट बॉक्स पे जरूर मेंशन कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल देन बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।
होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Notification बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही नया अपडेट डालें आपको वो इमीडिएटली मिल जाए। Thanks for watching.